हलो फ्रेंट्स एक बाफ फिर आपको दोस्तों आगेता है न्यूस विदा ये इसमें और दोस्तों आज की वीडियो यूपी स्कॉल्ट से संबंदेश सभी स्टुडेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली है सुप्रेंट्स से दिया आप उतर प्रदेश से विलोंग करते हैं तो प्लीज इस वीडियो में अंतर तक बने रहीगा टैन्थ क्लास के रावा और टैन्थ क्लास से उपर क्लास 11 त 12 वी ए बीएस से बीकॉम्स के साथ सा जितने भी अंडर गिजुएट पोस्ट गिजुएट मेडिकल कोर्से डिप्लोमा कोर्से सिनिस्ट्र कोर्से सबी के लिए जो फॉर्म है वो एक आगस्त से ऑनलाइन फिल ह होना स्टार्ट हो जाएंगे आप सभी स्ट्रेंट्स के मन में यहाँ पर एक चीज का एक डाउट आता होगा एक क्वेस्टन आता होगा कि अभी हमारा जो प्रिवियस क्लास का रिजल्ट है वो जारी नहीं हुआ है तो हम अपना जो फॉर्म है वो कैसे बरेंगे अभी है ते एक अतिरिक्त ओप्सन दिया जाएंगा रिजल्ट नौ्ट एक डिकलियर डियांध दोस्तो रिजल्ट नौट एक डिकलिर्ट इस ओप्षन का प्रियोग करते हुए और बहुत सारे स्टुडैन्स आपने फॉर्म को यहाँ पर फिल कर पाएंगे जिन इस्टुश्रें को सब्सक्राइब करके वैल एकन को प्रेस कर दीजे ये तो आपको पता चल ही चुका होगा कौन सी क्रास के इस ट्रेंट के जो फॉर्म है वो कब से फिल होना स्टार्ट हो जाएंगे ये अभी मैं आपको बता चुका हूँ यदि आपने वीडियो को स्किप कर दिया तो निश को काद में आपको बता दे रही है इस बार आधार कारड की बेस पर ही आपकी जो च्छात बिर्ति ये वह आपको प्रोवाइड की जागी इसके साथ यहां पर बताया गया आर्थिक रूप से कमजोर में धावियों को मिलने वाली सुल्क पृति पूर्ति के लिए अब आधार काड अनिवार है कर दिया गया आधार काड वैंक के खातों से लिंक कराना भी अनिवार होगा इसके साथ ही सुल्क पृतिपूर्थी के वुक्तान के लिए भी बित्य सहमती लेना अनिवार होगा सुल्क पृतिपूर्थी के लिए 24 जुटाइस से ऑनलाइन आवेधन के पिरक्रिया शुरू होने बाद यह बिस्तरत जानकरी आप यूपी स्किल और सिपकी ऑफीसियल वुक्तान सरकार की ओर से इसके लिए आवांटित बजट के वुक्तान से पहले बित्य विपाप की सहमती लेना जरूरी होगा और दूस्तों अगर अपने चैनल को साबस्क्डाब नहीं किया तो चैनल को सबस्क्राब करते हुए लगों ब्रेस के लीजए है थैंकियू सो मच फर वॉछिंग देश् वीडियो